नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल समीर सिंग गाडन में और जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं गाडन से रिलेटेड जानकारी बागीचे से रिलेटेड चाहे वो छत पे हो जमीन पे हो या भालकनी में हो मैं आप लोगों को देता रहता हूं लोग कहते हैं जमीन नहीं है जमीने तो कम हो रही है बिल्कुल नैचरल सी बात है लेकिन हम अपने च्छत पर या बालकनी में या छोटे से जो बागीचा है छोटा थोड़ा बहुत बचा हुआ है कच्चे जगा है उसमें भी हम करके इस प्रकृती को बचा सकते हैं तो होता है यह लाल कलर में गुलाबी कलर में हमारे पास 5-7 कलर है और आपके पास भी होंगे लेकिन क्या होता है अक्सर लेकर करके आते हैं और यह अब जैसे बरसाते आएंगी खतम हो जाएगा अगली वार फिर ढूनते फिरेंगे वह कलर वह मन पास चाहा जो डबल सिंकल वा कहते हैं सिजनल है लेकिन मैं उसका एटू जैड तारीका बताऊंगा आपको कि हमारे को इस पौधे से सैकड़ो पौधे कैसे बना ले ठीक वैसे ही जैसे देखिए यह देखिए चोटे से कसोरे में आप देखेंगे यह सारे नए पौधे मेरे त्यार हुए हैं यह आकें और इन पौधों को मिल्टीप्लाए करके अपने रिष्टेदानों नात्यतानों को मित्रों को दे सके हैं और साथ ही साथ आपको घर बार इसके लिए पैसे ना कUNGकर ने अपने तो सबसे पहले क्या करना है कि जैसे देखिए यह मई का अहीना चल रहा है और फूल आ कर पत्ते सुखे निकालने हैं और यह जो डंडिया है जो फूल दे चुकी हैं इनको हमने कट कर लेना है क्योंकि साब सफाई चाहे इंसान हो जानवर हो या पेड़ पोधे हो साब सफाई सभी को पसंद होता है तो साब सफाई से हम इसको रखेंगे तो यह अच्छा ग्रोव करे देखे कैसे काटना है ध्यान से देखना आपने यह जो फ्लावर खत्म हुआ है मैं यहां से कट कर देंगे कहां से कट करेंगे मैं गौर से दिखाता हूं यह देखिए यह कट करने का जो तरीका है यह यहां से यह दिखा नहीं कलियर आई होप तो मैं दिखाता हूं जैसे य यहां से कट करेंगे यह यहां से कट करेंगे यह वालज दोनों पत्ते हैं इसके बीच से यह कट कर देंगे अब क्या होगा यहां से और यहां से दो ब्रांचे इसकी नई निकलाएंगी नई निकलेंगी तो क्या होगा उसमें के बढ़ोतरी होगी और नया फ्लावर भी लेकर करके आएगा तो यह साब सफाई जो है बहुत जरूरी है इसी तरह से पीले पत्ते हैं इन पीले पत्तों को निकाल देना है निकाल दिया और यह पत्ते जो है पौधा उगा सकते हैं ये देखिए इसका जीता जगता एक्जम्पल है ये देखिए ये सारे जो पत्ते सुखे थे इसको हमने क्या किया है कि इसके अंदर लगा दिया है और मैं आपको दिखा हूँ ये पानी में डालके दिखा दूँ ये देखिए उखाड़ा है और इस पत से यह पौधा त्यार हो गया है तो इस तरह करके आप रख सकते हैं अब इसको लगाने का तरीका क्या है ओभी मैं आपके साथ शेर करने वाला हूं तो कुछ भी इसका वेस्ट नहीं है अब हमें अगर फ्लावरिंग कंटीनिव चाहिए तो यह आपको बता दूं कम पानी वाल लेकिन मरता नहीं है थोड़ा सा हमें वेल डेन स्वाइल देनी है और इसमें थोड़ी टेकिंग केर करनी है जैसा कि मैंने आपको बताया है तो यह नीटन क्लीन हो जाएगा अब इसमें चाहते हैं आपके ग्रोथ भी हो और बढ़िया आपको फ्लावरिंग भी आती रहे त अब जैसे गमला पते से नहीं दोरेंगे यह बात रहती है और उसको हम Let us सौक से कहते बड़े मतब गर्वित मैसूस करके कहते हैं घरब से कहते हैं कि हम हर अपते में खाद डालें फिर बी फ्लावर ने आज आ रहा पत्ते जलरे हैं उसकारी उसका होता है हर हपते में हर 15 दिन हर महीने में THAN नहीं डालना इनको दो से तीन मैने में एक बार खाद किया वशकता होती है और वो भी बहुत थोड़ी मात्रा में होती है यह देखिए इसको ऐसे को देंगे हम ऐसे जड़ें भी किसकी कमी इसको हमने मिट्टी से ठक देना है पानी डालना है और रखना पूरे सनलाइट में ही है छाओं में नहीं रखना है तो यह आपका बिल्कुल सही रहेगा स्वाइल वेल ट्रेन होनी चाहिए मैं मिट्टी की भी जानकारी दूंगा लगाने का भी पूरा विधी बताता हूं तो दो ढ़र यहाँ देख लिए हैं मेरे 5-6 और इनों आ सब बचा लूँंगा जैसे इतने पोधे त्यार किये हैं यह देखिए यह सारे त्यार हो रहे हैं हमारे इसी तरह से इनके भी पथे से पधे कैसे त्यार करने हैं आए जानते तो दोस्तों जैसे मैंने बताया कि इनकी कटिंग लगानी है, पत्तों से लगाना है, टैनी से लगानी है, दोनों ही वीधी में आपको बताने जा रहा हूं, उसके लिए सबसे पहले क्या करना है, एक मिट्टी का जो इस तरह का ट्रे का सोरा लेना है, अक्सर ये चिडियों को पानी पिलाने के लिए मार्केट में मिल जाता जैसे गर्मी का दिन है तो इन दिनों हम यह बरतन जो है ऐसा लाते हैं और इसमें पानी भरके उपर रख देते हैं कि चिडियों को पानी नहीं मिलता पानी की सिक्रेसिटी है खाना तो फिर भी हम वाँ से रून लेती है लेकिन सिमपल नदी की रेत यानि के जमना सेंड बोलते हैं यहां पर जमनान दी की होती है कहीं गंगा की वहिजआ सेंड लिए इसका रिवर सेंड यह अल्पोरी टरह neighbors जी काली नहीं रखकाने अब लगाने के लिए हमें क्या सको तरीके लगाने के देखे इअ तो पहला तरीका यह है यह देखे उस तरह की जो टैनिया है इसको हम कट कर लें यह और यहां से फिर जो ने खाद दे दिया है उसमें से सेकड़ो फुटाव आ जाएंगे दोस्तों तो यह इस तरह से हमने इसकी टैनिया कट कर ली एक तरीका तो देखिए आपको यह हो गया दूसरा तरीका क्या है यह जो मैच्यूर पत्ते जो खतम हो रहे हैं इन पत्तों को हमने ऐसे निकाल लेना और आने की बात तो यह देखिए यह नए जो फुटाव हैं के ब्रांचिस जो हैं वो नए कंटिनियूस निकल रहे हैं तो यह पत्ता और यह दोनों चीजें हम इसका इस्तेमाल हम पोध्या बनाने के लिए कर सकते हैं अब करना कैसे है देखने की बात है यह रिता डालिया और यह हमने लिया एलोवेरा क्या लिया एलोवेरा को कई जगा घृत कुमारी के नाम से जानते हैं कई जगा एलोवेरा के नाम से जानते हैं और कई और लोग जानते होंगे लेकिन पहचान देख लें तो इस इससाब से है अब हमें क्या करना है इसको देखिए यह वारा हि लगाया और इसको ऐसे गार दिया दूसरे को भी हम इसी तरह से लेंगे ऐसे और इसको इससे हम पोधे त्यार कर लेंगे अब इसमें यह नहीं है कि दस दिन में पोधे त्यार हो जाएंगे हो सकता है महीना, डेढ़ महीना, दो महीना लग सकता है लेकिन पौधे त्यार हो जाएंगे आने वाले समय के लिए और ये जो हमने निकाला है टैनिया काटी है ये इसके पत्ते हम ऐसे निकालेंगे ऐसे और इस तरह से इसको अलोवेरा में लगा करके सिंपल सा काम है एक ट्रिक ऐसा है जो बता दे रहा हूं और आप सालों साल अपने मन पसंद पौधे को फ्लावर को रख सकते हैं यह नहीं के हर बार आपको खरीदना ही पड़े यह देखिए यह सिंपल कोई रूट हार्मोन भी लगा सकते हैं अगर रूट हार्मोन आपके पा सबसे बड़ी बात है यह फ्री में अविलेवल होता है कहीं भी एक पत्ता किसी पडोसी से मांग लेंगे तो आपको दे देगा यह यह आप अपने घर में हैं तो वहां लगा सकते हैं देखिए छोटे छोटे पत्ते हैं इन सभी का इस्तिमाल हम ओधे बनाने के लिए कर ले अगला जो प्रोसेस बता रहा हूं यह सिरफ लगा के छोड़ना नहीं है इसमें रेगुलर बेसिस पर आपने पानी देना है रेगुलर बेसिस पर पानी देने से क्या होगा मौश्चर रहेगा और इनकी जो रूटिंग है वो रूटिंग जल्दी हो जाएगी रूटिंग जल्दी का मतलब हपता दस दिन में नहीं महीना डेड़ महीना में रूटिंग हो जाएगी इसके बाद इसमें से पप्स बनने सुरू होंगे और फिर यह खोबसूरत पौधे देखिए ऐसे भी ऐसा लग रहा है बड़े बड़े पेड़ों इस तरह से पौधे निकल के आग डोस्तों सेंड में क्या है कि नदी की रिट जो होती है विबरे बड़ी स्टेरिलाइज होती है इसके अंदर न्यूट्रिशनेंके अपने होते है और हलका होने की वजा से इसके जो रूर्ट से वह बड़ी तेजी से यानिके चलते हैं तो इस तरह से आप पौधे त्यार कर तो इसको आप कहीं भी अपने गमले में शिफ्ट कर सकते हैं और यह ज्यादाने लेगा दो महिने के अंदर फुलावरिंग शुरू कर देगा तो अभी से इसको इसको लगा के रख सकते हैं ताके आने वाले समय में फ्लावरिंग इसकी जो है सितंबर अक्टूवर से सुरू होती है तो उस टाइम आपको फ्लावरिंग दे देगा यह जो नया पहुत है तो देखिए दोस्तों A to Z जानकारी मैंने आपको दी है क्लेंचों के प्लांट को मल्टिप्लाइ करने की क्लेंचों के प्लांट क चाहिए किसी तरह का कोई डाउट है तो हमारा वाट्सेप नंबर है वहाँ पर वाट्सेप करके इन चीजों को मंगवावी सकते हैं और जानकारी भी आप ले सकते हैं लेकिन प्लीज कॉल ना करें कॉल इतने ज्यादा हो जाते हैं एक कॉल पर बात होती है तब तक 6-7-8 करते हैं फिर लोगों की कंप्लेन होती है आप फोन ने उठाते जबकि हमारा फोन सुबद 6 वज़े से ले करके रात के 10 वज़े तक कंटिनु चलता है रात के 10 वज़े के बाद हम ने उठाते क्योंकि अपनी भी लाइफ होती है दन्यवाद दोस्तमाद